एवरीवन, स्वागत है आपका civil servicePur यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है मूल ढांचा यानी मूल संरचना, जिसको हम की कहते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो क्या है, किस बेसिस पे इस पे जवाब सवाल हुए हैं, किस बेसिस पे इसमें संशोधन की बातें कही गई हैं, क्या है तर्क, इसको हम देखेंगे बहुत ही विस्तार से। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। हाल ही में केशवानंद भारती अन्य बनाम केरल राज्यवाद में मुख्य याचिकाकर्ता केशवानंद भारती का निधन हो चुका है। ठीक है, केशवानंद भारती वाद के बारे में क्या है, ज्ञातव्य है कि केशवानंद भारती वाद में निर्णय सुनाते हुए उच्चतम न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना यानी मूल ढांचे यानी बेसिक स्ट्रक्चर को रेखांकित किया था। ठीक है, यह वाद केरल भूमि सुधार अधिनियम उन्नीस के तहत सरकार द्वारा केशवानंद की भूमि के अनिवार्य अधिग्रहण को चुनौती देने वाली केरल सरकार के विरुद्ध दायर एक याचिका से संबंधित थी। यह याचिका में राज्य सरकार पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25, अनुच्छेद 26 और अनुच्छेद 31 यानी 31 में प्रत्याभूत मूल अधिकारों यानी फंडामेंटल राइट्स के अतिक्रमण का आरोप लगाया गया था। यानी इनके तरफ से जो अपील किया गया था वो ये कहा गया था कि आर्टिकल 25, 26 और 31 ठीक है का हनन हो रहा है और हमारे फंडामेंटल राइट जो है वो उसका कहीं ना कहीं राज्य सरकार ने अतिक्रमण किया है। ठीक है, इस मामले की सुनवाई तेरह न्यायाधीशों की पीठ द्वारा की गई थी। यह उच्चतम न्यायाधीश सॉरी यह उच्चतम न्यायालय की उस समय की सबसे बड़ी पीठ थी। ठीक है, जो कि तेरह न्यायाधीशों की पीठ थी। सुनवाई की प्रक्रिया के आरंभ होने पर वाद के दायरे का निम्नलिखित को संशोधन संशोधित करने के लिए विस्तार किया गया था। पहला है गोलकनाथ मामले की व्याख्या। उच्चतम न्यायालय ने माना था कि आर्टिकल तीन सौ अड़सठ यानी 368 केवल संविधान में संशोधन की प्रक्रिया निर्धारित करता है, लेकिन संसद को इसे संशोधित करने की शक्ति प्रदान नहीं है। ठीक है, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ कुछ शर्तों के साथ संसद मूल अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकता है। ठीक है, उसके बाद चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, पच्चीसवें संविधान संशोधन अधिनियम की धारा दो और तीन तथा उनतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम की वैधता। ठीक है, क्लियर। कुछ यहाँ पे बात दी हुई, इसको देख लेते हैं। मूल संरचना में विभिन्न तत्व क्या है, various elements of basic structures. वर्तमान में कुछ सिद्धांत जो मूल संरचना या बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा हैं निम्नलिखित हैं। भारत का संप्रभुता, नागरिकों के लिए सुरक्षित व्यक्तिगत स्वतंत्रता की आवश्यकता विशेषताएं, कल्याणकारी राज्य के निर्माण के लिए अधिदेश, संविधान की सर्वोच्चता, सरकार का गणनात्मक गणतंत्रात्मक और लोकतांत्रिक स्वरूप, संविधान की पंथ निरपेक्ष और संघीय प्रकृति, संविधान सॉरी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के मध्य शक्तियों का पृथक्करण, राष्ट्र की एकता और अखंडता, न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति, मूल अधिकार राज्य की नीति के निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी के मध्य सामंजस्य एवं संतुलन, संसदीय प्रणाली, विधि का नियम, समता का सिद्धांत, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष निर्वाचन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, संविधान में संशोधन करने की संसद की सीमित शक्ति, ओके, न्याय तक प्रभावी पहुंच, मूल अधिकारों में अंतर्निहित सिद्धांत, ठीक है, अनुच्छेद 32, 136, 141 और 142 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय की शक्ति, ठीक है, और अनुच्छेद 226, 227 के अंतर्गत उच्च न्यायालयों की शक्ति आदि, ठीक है। सो ये है जो various elements of the basic structures. अगर इन बातों पे इन बातों पे अगर किसी भी तरह से संशोधन या कुछ भी लगता है न्यायालय कि कहीं ना कहीं ये जो सब्जेक्ट हैं ये टच हुए हैं, ठीक है, तो जो भी फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट में उस पर डिबेट किया जा सकता है, ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर या मूल या आधारभूत ढांचे के सिद्धांत का विकास, विकासक्रम, इसको देख लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चंस मैक्सिमम यहाँ से ही बनते हैं, ठीक है, तो इसको प्लीज़ बहुत माइंड करके देखिएगा। स्टेट पीसीएस में तो डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, वो कैसे आते हैं उसको हम देख लेते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन शंकरी प्रसादवाद, ठीक है, कभी-कभी इसमें ना सीरीज पूछ लेता है कि सबसे पहले कौन आया था, बीच में कौन आया था, लास्ट में कौन आया था, कौन सा वाद आया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ इक्यावन से याद रखना कि शंकरी प्रसाद वाद आया था। इसमें क्या हुआ था, संसद संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत मूल अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट आया था उन्नीस सौ पैंसठ में शंकरी सॉरी सज्जन सिंहवाद, ठीक है, सज्जन सिंहवाद आया था, जिनमें कि दोनों निर्णय यही था कि संसद संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत मूल अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट आया था उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथवाद, ठीक है, इसमें क्या कहा गया, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ ने संसद को संशोधन की शक्ति प्रदान नहीं की है, ठीक है, जस्ट यहाँ पे बातें विपरीत हो गई और संसद द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता। ये किस में कही गई बातें, ये बातें कहा गया है गोलकनाथवाद में, ठीक है। नेक्स्ट आता है उन्नीस सौ इकहत्तर का मामला, ठीक है, जिसमें होता है चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम। ये क्या है, संविधान संशोधन अनुच्छेद तेरह के अधीन विधि नहीं है, इसलिए संसद संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकता है, ठीक है। और चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम ये क्या कहता है कि धारा दो के उचित मुआवजे के साथ संपत्ति की मूल अधिकार में कटौती की गई। थर्ड धारा क्या कहता है? थर्ड धारा के तहत नीति निर्देशक तत्व को मूल अधिकारों पर प्राथमिकता प्रदान की गई है और इसमें अनुच्छेद उनतालीस बी यानी थर्टी नाइन बी और उनतालीस सी यानी थर्टी नाइन सी के लिए न्यायिक समीक्षा की शक्ति समाप्त किया गया, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट इसमें है उन्नीस सौ बहत्तर उनतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, भूमि सुधार से जुड़े दो कानून को नवीं अनुसूची में शामिल किया गया, क्लियर। नेक्स्ट है हमारा उन्नीस सौ तिहत्तर जो है केशवानंद भारती वाद, ठीक है। आज का इसमें परिदृश्य क्या है, जो कि आज सारे के सारे डिसीजन लिए जाते हैं इसी केशवानंद भारती वाद के बेस पे ही लिए जाते हैं, जिसमें कि तेरह जजों का पीठ था, जो कि उस समय का सबसे बड़ा पीठ था। क्या है, वाद के निर्णय में समान विचारों को बनाए रखने के साथ साथ उन्हें और मजबूत किया गया, जैसे कि मिनर्वा मिल्सवाद, एस आर बोम्मईवाद, आई आर कोहेल्लोवाद आदि, ठीक है। और वर्तमान समय में यही चीज़ें चल रही हैं, ओके। सो केशवानंद भारती वाद का निष्कर्ष क्या निकला? सो चौबीसवें संविधान संशोधन की वैधता को बरकरार रखा गया। चौबीसवां संविधान संशोधन क्या था? ठीक है, कि संविधान संशोधन अनुच्छेद तेरह के अधीन विधि नहीं है, इसलिए संसद संविधान के किसी विभाग में संशोधन कर सकती है, ठीक है। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि संसद को संविधान के किसी भी या सभी प्रावधान मूल अधिकार सहित में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है, बशर्ते संशोधन द्वारा संविधान की अनिवार्य विशेषताओं या मूल सिद्धांतों या मूल ढांचे में परिवर्तन, उनकी क्षति, लोप नहीं होनी चाहिए। यानी न्यायालय का ये कहना है कि आप उस हद तक संशोधन करोगे जिस हद तक जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको टच नहीं करना चाहिए आपका फैसला। अब वो बेसिक स्ट्रक्चर कौन है उपरोक्त में मैंने बताया। और न्यायालय को अगर लगता है कि कोई ऐसे प्रावधान जो कि लगता है कि कहीं ना कहीं बेसिक स्ट्रक्चर को संविधान के टच कर रहा है, तो उसको वो चैलेंज कर सकते हैं, उस पर डिबेट हो सकता है, ठीक है। इसे मूल ढांचे सिद्धांत यानी basic structures doctrine के रूप में माना जाता है, ठीक है। गोलकनाथ मामले के निर्णय को सही किया गया। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि अनुच्छेद तीन सौ में संविधान के संशोधन करने की शक्ति और प्रक्रिया दोनों शामिल है तथा संसद के संविधान संशोधन करने की शक्तियां एवं विधायी शक्तियां भिन्न भिन्न हैं। अन्य निर्णय क्या था कि उच्चतम न्यायालय ने न्यायिक पुनरावलोकन समीक्षा की अपनी शक्ति को कम करने वाले हिस्से को छोड़कर 25वें और 29वें संशोधन को वैध स्वीकार किया और यह भी कहा कि उद्देशिका संविधान का भाग है तथा इसमें भी संशोधन किया जा सकता है। ठीक है, सो अभी तक उसको एक बार संशोधन किया जा चुका है जिसमें कि तीन वर्ड वहीं जोड़े गए थे। अगर आपको लगता है कि एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिस्कशन है तो प्लीज़ आप इसको सेव करना और मे बी आप किस फॉर्म में पढ़ते हैं उसको आप प्लीज़ अपने यूज में लाना। और ये vision365 का जो पीटी 2022 का आया है उसका ये सेगमेंट है। So thank you so much for watching.